नमस्कार मैं प्रोफिसर डॉक्टर सारूज व्यास डाइरेक्टर फेर्फिल्ड इंस्टिटूट और मैनेजमेंट एंड टेक्न रोजी आपके सामने आज फिर हमारी जो लेक्टर शंकला है उसमें उपस्तित हुई हूँ फिलोसोफिकल फाउंडेशन ऑफ एजूकेशन के स्कूल्स जो हैं उनको लेकर के फिलोसोफि में एजुकेशन के साथ साथ में जो वाद हैं इस्कूल्स हैं वैरियस स्कूल ओफ थूर्ट इन फिलोसोफि अफ एजुकेशन और तेर रिलेवेंस इन एजुकेशन उन पे हम बात कर रहे हैं, हमने इस से पूर्व कि जो हमारी व्याख्यान श्रंकला है, उसमें आदश वाद, वास्तिक्ता वाद, प्रकर्ति वाद और अस्तित वाद पर विस्ति चर्चा की थी. आज के इस व्याक्यान श्रंख्ला में हम प्रियोजन वाद पे चर्चा करेंगे कि प्रियोजन वाद आखिर है क्या और प्रियोजन वाद को मानने वाले यानि प्रियोजन वादियों के अनुसार सिक्षा के उद्दिश्य क्या होने चाहिए पाठेकरम कैसा होना चाहिए सिक् कि जानी चाहिए इस पर हम विस्तिर चर्चा करेंगे तो चलिए हम प्रियोजन वाद की और आगे बढ़ते हैं और जानना चाहेंगे हम कि प्रियोजन वाद जो है उसके फाउंडर यानि उसके जनक कौन रहे हैं जॉन डेवी का जब नाम आता है तो फादर ओफ एजुकेशन लाइफ इटसेलफ सिक्षा अपने आप में एक जीवन है और जोन डीवी जो है वो प्रियोजन वाद के प्रियोजन वाद के जनक माने गए हैं तो सिक्षा thought लोग एज़ुकेशन प्रियोजन वाद ऐवन शिक्षा सिक्षा के बारे में हम विस्तिरिचर्चा पूर्वे किस रंखलाओं में कर चुके हैं सिक्षा से हमारा भी पाय है बालक का सर्वांगिन विकास यानि सिक्षा वो एक कड़ी है जिससे सर्वांगिन विकास होता है प्रियोजनवाद, प्रिग्मेटिजम प्रिग्मेटिजम आखिर क्या है इसका अर्थ जान लेते हैं और प्रियोजन वाद अर्थात व्यवारिक्ता एम उपियोगिता प्रियोजन वाद उपियोगिता के सिद्धान पर आधरित विचारदार है किसी भी कार्ये मुले विचार एम सिद्धान की व्यक्तिकत और सामाजिक जीवन में उपियोगिता है य आसा कारिये किया जाना जिससे हमारे उद्देश्य जो है उनकी निश्चित प्राप्ति हो जाए यानि किसी भी कारिये को करने के पीछे कोई ने कोई हमारा उद्देश्य चुपा होता है और उस उद्देश्य के प्राप्ति के लिए जब हम वो कारिये करते हैं तो यानि एक लक्ष होता है हमारा प्रियोजन होता है मैं एक उधरन से इसको आपको समझाना चाहूंगे कि जब दुपति का सुरंबर किया गया और सुरंबर में जो एक शर्त रखी गई थी दुपत राजय दुपत के द्वारा तो वहां पर यह था कि जो मशली घूम रही थी उसमें जो जो भी व्यक्ति जो भी राजा या जो भी वहां पर प्रति भागी थे वह मशली की आख में को भेद देगा तो वह दुपति को वरन करने योगी हो जाएगा दुपति उसी का वरन करेगी यानि उसी से भी वाग करेगी तो प्रियोजन यानि जब जिस भी राजा ने जो भी की प्रियोजन था कि जो मस्ली है उस मस्ली की आँख को भेदना यानि किसे भी कारिये को करने के लिए एक निर्धारित लक्षे एक निर्धारित उद्देश से होता है उसे हम प्रियोजन वाद कहते हैं प्रियोजन वाद की परिवाशा रौस के नुसार ऐसे तो अनेक हमारे पाश्चा थे और भारतिये जो दार्शनिक हैं उन्होंने अलग-अलग जो प्रियोजनवाद को मानते हैं उन्होंने अलग-अलग परिभाशाओं से प्रियोजनवाद को परिभाशित किया है यहां मैं अभी आपके साथ रोश की परिभाशा पर चर्चा करना चाहूंगी रो वास्त्विक्ता सदेव निर्मान की अवस्ता में रहती है यानि प्रियोजन वाद में निश्चित रूप से एक मनुस्य जो है वो किसी भी क्रिया को किस लिए करता है अपने क्रिया करता है उसमें भाग लेता है वो मुल्यों के निर्मान के लिए करते हैं और जो निर्मान की वास्त्विक अवस्ता है वो हवेशा वास्त्विक सदेव निर्वान की अवस्ता में ही रहते हैं प्रियोजनवाद पर आधरित सिक्षा प्रियोजनवाद पर हमने चर्चा करी कि प्रियोजनवाद आखिर है क्या प्रियोजनवाद किसे कहा गया है और प्रियोजनवाद की परिभाशा क्या है उसके बाद अब हम आते हैं कि प्रियोजनवाद पर आधारित सिक्षा क्या है education based of pragmatism pragmatism में सिक्षा है क्या आखिर देखे सिक्षा जैसे कि बार-बार हम चर्चा कर रहे हैं और बार-बार की व्याक्यानों में हम ये बात कर रहे हैं अब तक आप भी भली बाती जान चुके हैं कि सिक्षा का एक अगर हम संग्षिप्त परिभाशा उसको देते हैं संग्षिप्त शब्दों में और विस्त्रित यानि पूरे सारगर्वित रूप से यदि हम कहते हैं तो बालक का सरवांगेट विकासी सिक्षा है लेकिन प्रियोजन बात पर जो आधारित सिक्षा है उसमें माना गया है कि सिक्षा के शित्र में प्रियोजन बात की चर्चा करते समय यह समझ लेना आवशक है कि भौतिक भौतिक यानि जो बहौतिक दो चीज़े होती है देखे यहाँ पे एक होता है भौतिक और एक होता है एभौतिक भौतिक जो होते हैं वो संसादन होते हैं जो मानव निर्मित होते हैं और एभोतिक जो होते हैं वो हमारे सिद्धान्त होते हैं आदर्स होते हैं मुल्ले होते हैं आचार वेचार वेहवार ये सारे हमारे एभोतिक में आते हैं तो प्रियोजनवाद में हैं कि सिक्षा के शत्र में प्रियोजनवाद की चर्चा करते समय यह समझ लेने की नीतानत आवशकता है कि बहुतिक, यांतरिक और जीविक तीनों ही रूप में जिक्षा है यानि सिक्षा बहुतिक वी है, यांतरिक वी है ओर जेविक भी है इसको यदी मैं संक्षित में आपको समझाऊं तो इसका अभी प्राई ये है कि तमाम तरह से किसी भी तरह से यदि शिक्षा को लिया जाए चाहे वो मुल्ले आधरी सिक्षा हो चाहे वो यंत्रा आधरी सिक्षा हो और चाहे वो मेटलिस्टिक यानि भोतिक शिक्षा हो सभी सिक्षा के रूप है आधर्स और आध्धात्मिक्ता से इसका कोई लेना देना नहीं है यहां जो एक बात कही गई है कि आध्धात्मिक्ता यानि प्रियोजन वाद में आध्धात्मिक्ता नहीं है आध्धात्मिक्ता का मतलब है कि जो हम आधर्ष वाद में मानते हैं कि मनुस्य का जीवन है उसका अंतिम और उद्देश्य होता है मौक्ष के प्राप्ति कर या स्वम को जाने लेना इसमें प्रियोजनवाद में जो सिक्षा है वो मुल्यों की सिक्षा तो है जेविक सिक्षा तो है मुल्य तो हमें चाहिए मुल्यों की साथ तो हम बढ़ते हैं लेकिन अध्यत्मिकता से बिलकुल भी और आधर्शों से यानि ऐसा नहीं कि हमने हमें ग प्रियोजन वाद में बिल्कुल प्रियोजन पर आधारित प्रियोजन लक्षित ही सिक्षा हमारी होती है उद्देश्य पून सामाजिक जीवन ही सर्वोपरी है यानि जो हमारी सिक्षा है वो उद्देश्य पून होनी चाहिए उद्देश्यों के साथ होनी चाहिए और उसमे सामाजिक जीवन है वही सर्वोपर है और सामाजिक जीवन जो है वो के वल आधर्शों पर और आध्यात्मिक्ता पर नहीं चलता है प्रियोजनवादी सिक्षाओं में परंपराओं का विशेश महत्वन ही दिया गया है बदलते परिवेश में आवशक्ता अनुरूप सिक्षा का विधान ही प्रियोजनवादी शिक्षा है देखिए बहुत बड़ी बात कही गई है इसमें कि प्रियोजनवादी शिक्षाओं में परमपराओं को विशेश महत्वने दिया गया परमपराई जो सद्यों से चली आ रही है सिक्षा की जना हम बात करते हैं तो हम सबसे पहले वेदिक काल की बात करते हैं उसके बाद मुगल पीरिएड या मुसलिम काल की बात करते हैं फिर बेड़िपनिक काल और अब 21वी सधिक बाय। परंपराई यानि वेदिक काल में, जो सिक्षा की परंपरा थी, वो अलग थी, जब मुस्लिम काल आया, तो वहाँ पे महिलाओं की सिक्षा लगबगलग निशेद कर दी गई थी, प्रैदापरथा शुरू हो गई थी, बाल विवा हो ओ गया था, सती प्रता शुरू हो गई थ को और प्रादाप्रता को और महिलाएं के वाल ग्रस्ती स मेहा लेगी यह इस तरहे कि जो परमपराईं हमने अपनी आवश्यक्ता और सुवीधा अनुसार जो जिसको हमने निर्मित कर लिया था तो वो परमपराईं हैं इनको महत्व नहीं दिया जाथा और परंपराओं में जब पैत्रिक सत्ता की हम बात करते हैं जहां पितु सत्ता चलती है वहाँ ये चला गया था कि महिलाएं घर गरस्ती का काम करेगी और पुरुष कमाके लेके आएंगे लेकिन आज की परिस्तितिया में बदलते परिवेस में आवशक्ता अनुरूप का विधान ही प्रियोजन वादे शिक्षा है यानि समय बदल रहा है और समय बदलने के साथ साथ हमारी आवशक्ताएं बदल रही है और उन आवशक्ताओं के अनुसार हमारी जो सिक्षा है उसका विधान भी हमने बदल लिया और सिक्षा जो है वो लगवग लगवग हमार बालक या बालिका चात्र या चात्र या विद्धार्थी जो है वो बारवी करता तो बारवी के बाद में उसके पास तीन ही विकल्प होते थे विकल्प होते थे कि वो arts लेगा, commerce लेगा या science लेगा, आर्ट्स लेगा तो आप arts के human details के subject पढ़ेंगे, science लेगा तो वो doctor engineer बनेगा और commerce लेगा तो वो कोही bank manager या बाकी सब चीजों में, किसी company में manager बनेगा, यही, यानि उस समय हमारे पास में जो थी, वो हमारी degree जो थी, य लेकिन आज जो है जैसे जैसे हमारी आवशक्ता ही बदली और परिवेश बदला आवशक्ता बदली वैसे वैसे सिक्षा पूरी तरह से क्या हो गई है व्यवसाई करण सिक्षा का हो गया है और व्यवसाई करण में आज जब आलक 12 पास करता है बारवी की परिक्षा देता है तो बारवी की परिक्षा के पास उसको तमाम तरह के उसके पास विकल्प है। ट्रेनिंग करता है और यह सोच करके वो उस पाठेक्रम में प्रवेश लेता है कि उसको इस पाठेक्रम में प्रवेश लेने के बाद ये डिग्री लेने के बाद तीन साल का या पास साल का जो भी वो उसका पाठेक्रम लेगा उस दिग्री को लेने के बाद वो पाठीकुलर अपनी रूची के अनुसार किसी वेवसाय में उसको नोकरी आराम से मिल जाएगी लेकिन आज के तीन दसक पहले की बात करें तो शिक्षा जो है वो पूरी तरह से यह नहीं था कि किवल नोकरी के लिए या वेवसाय के लिए शिक्षा के जा रही है अब हम आगे बढ़ते हैं और इसमें हम देखते हैं Importance of Education According to Pragmatism प्रियोजनवाद के अनुसार सिक्षा की महता यानि सिक्षा का क्या महत्व है प्रियोजनवाद के अनुसार सबसे पहले हम बात करेंगे कि प्रियोजनवाद है उसमें बालक की सक्रियता पर बल दिया गया है प्रियोजनवाद में जो स विद्यार्थी जो है वो अधिक से अधिक एक्टिविटी में शामिल होगा क्यों होगा क्योंकि 21 सदी में और प्रियोजनवाद में जो सिक्षा की धूरी है वो विद्यार्थी की इर्दगिर्द घूमती है काचिन काल में सिक्षा जो थी वो सिक्षा की केंदर में सिक्षक उसक्षा दिया है और यहां पर विद्यार्थियों और सिक्षक वाहन है, जब हमने आदर्श्वाद पढ़ा तो आदर्श्वाद में जो गुरु ने जो कह दिया वो बिलकुल अंत्र सत्य था हमने वास्तविक्ता बाद पढ़ा तो वास्तविक्ता बाद में जो रियलेटी है वास्तविक्ता है जिसे हम छू सके देख सके वही है अस्तित्व बाद जब हमने पढ़ा तो हमने देखा जिस चीज का अस्तित्व है उस प्रकर्तिवाद पढ़ा तो प्रकर्तिवाद में बालक को बहुत जादा विसेस महत्वे दिया गया था उसको अवसर दिये गए थे क्योंकि जो रूसु है वो निशेदात्मक सिक्षा के पक्सदर थे और वो बालक को बिलकुल फ्री छोड़ देना चाते थे प्रकर्तिवाद भी अपने किसी प्रियोजन की सिद्धी के लिए उस व्यवसाई में आया है दो प्रकार की जो मुखे सिद्धियां है उनकी हम बात कर लेते हैं कि अध्धापक या तो अध्धापक ने अध्धापन अपना व्यवसाई बनाया है और उसके एवज में उसको अपनी आज ही का चलानी है और दूसरा यह है कि अध्यापक बहुत ही passionate यानि जुनून है उसको शिक्षन का तो वो उस जुनून के लिए उसमें आया है तो और विद्यार्थी जो है उनके लिए तो शिक्षा का विदान और प्रावदान हमने कर रखा है तो उनकी रूची अभी रूची उनकी को धार में रख करके शिक्षा दी जाएगी यानि एक्वल अपोशनिटीज एंड प्लेस फोर स्टुडेंट एंड टीचर्स प्रियोजन बात की शिक्षा में की महतों की जब हम बात कर रही है तो तीसरी पोइंट हमारे पास में है शिक्षा की प्रक्रिया समश्या के अंद हरे और उससे उसका मुल्यांकन करके हम पास कर करें नहीं शिक्षा की प्रक्रिया समश्या के अंदृत होने चाहिए एझुकेशन प्रॉसेस प्र् Great problem centered होना चाहिए, यानि जब हम कह रहे हैं कि प्रियोजनवाद यानि सिक्षा ऐसी होनी चाहिए जिस से किसी समश्या का समादान हो सके, बालक के, विद्यार्थी के मन में जो जिग्याशा के भाव है, ऐसा क्यों होता है, किसलिए होता है, क्या करने से होता है, और इसको करने से क्या होगा यह जो क्यों क्या और कैसे जो मुखे यह जो तीन के है इनको धान में रख करके किसी भी पाठेक्रम को किसी भी इकाई को और किसी भी जो गध्धान्स और पध्धान्स है उनको आप पढ़ाएंगे और समश्चा के अंदृत पाठेक्रम होगा ऐसा प्रियोजनवा को एदियुरह, उस्टा को धान में रखकर और भालक को सिक्षा दी जाएगी संता के बाद में योगीता के बाद में हम बात करें रूची की उसका इन् Pre-स्रेंटर्श की एलिया क्या है वो क्या चाहता है कैसे करना करना चाहता है शिक्षा प्राप्त करके किस ओर जाना चाहता है वो किस मेथड से पढ़ना चाहता है वो सब देखा चाहेगा आवशक्ता अनुरूप से और उसकी नीड कितनी है आवशक्ता कितनी है देखे जब ये वाला इस वाले पॉइंट को हम डिसकस कर रहे हैं योग गिता, रूची और आवशक्ता अनुरूप सिक्षा की विवस्ता तो इसमें ये बताना बहुत आवशक्ता अनुरूप सिक्षा की जो विवस्ता है उसमें जब हम कक्षा कक्ष में सिक्षन करवाते हैं तो कक्षा कक्ष में तीन कैटेगरी यानि तीन सम्हों के विद्यार्थि होते हैं, एक होते हैं सामानने से नीचे, एक होते हैं सामानने बुद्धी लब्दी वाले, एक सामानने से कम बुद्धी लब्दी वाले और एक सामानने से अधिक बुद्धी लब्दी वाले, तो उन और यदि ऐसा भी नहीं है तो यदि हमारे slow learner और advanced learner यानि जो धीमी गती से सीखते हैं और जो तीवर गती से सीखते हैं उन विद्धार्थियों के लिए भी सिक्षा की विवस्ता प्रियोजनवाद के नुसार की जानी चाहिए arrangement of education according to eligibility, interest and needs ये हमारी कुछ हमने प्रियोजनवाद की जब महता की बात कर रहे हैं तो इसमें इचीज और है मानविये गुणों के स्तापना यानि मानविये गुणों की देखिए सिक्षित अगर किसी व्यक्ती के पास degree है उसने बहुत बड़ी बड़ी उपादियां ले रखी हैं तो इसका मतलब नहीं है कि वो real sense में human है humanities के लिए जो हमने पूर्व के शंक्रा में या पूर्व की कक्षाओं में हमने पढ़ा कि humanities के लिए मनुस्य में कौन से characteristics होने चाहिए उन characteristics की जो इस्तापना है उनको उनको उनमें calculate करना भी मानुविये गुणों की स्थापना करना भी प्रियोजनवादी सिक्षा का की महता है फिर आते हैं अनुभाव के आधार पर सामाजिक सम्ताओं का विकास यानि ऐसे सिक्षा दी जानी चाहिए प्रियोजनवादी को कहते हैं कि development of social capabilities based on experience यानि शम्ताओं का जो हमार अनुभाव के आधार पर जो सामाजिक सम्ताओं हैं इनका विकास हो जाए ये development हो जाए इस तरह की चीज़े हमारी हमारा जो प्रियोजनवाद है उसमें प्रियोजनवाद के अनुसार शिक्षा की महता पर ये कुछ चर्चा की गई है प्रियोजनवाद के अनुसार सम्पून व्यक्तित्व का विकास लेकिन सामाजिक आधार शिल्पाई सम्पून व्यक्तित्व का विकास देखें दू तरह की चीज़े होती है जब हम विकास की बात करते हैं और सम्पून यानि development of entire personality but on social foundation entire जो हमारा एक वर्ड हमने करा entire personality यानि समूचित जो हमारा व्यक्तित्व है उसका विकास होना चाहिए ये administer Weetism के follower pragmatism को मानने वाले provision बात को मनने वाले ऐसा कहते हैं लेकिन कैसी होनी चैशिए social foundation उसके आधार सिला सामाजिक जो हमागा आधार शिला पर होनी चाहिए क्योंकि मनुस्से क्या है मनुस्स्सॿ एक सामाजिक प्रानी है और सामाजिक प्रानी के लिए समाज में रहने के लिए उसे जो भी उसकी योजनाई हैं सिक्षा हैं उपलब दिया हैं सारी है उसके केंद्र में कहीं ने कहीं समाज है तो ये प्रियोजनवाद के अनुसार हमारी शिक्षा की में सिक्षा की जब हम बात कर रहे थे तो प्रियोजनवाद के अनुसार शिक्षा की महता पर हमने विस्ति चर्चा करें और मैं आशा करती हूँ कि आपको इस चर्चा में ये जो सारी चीजें हैं वो निश्यत रूप से समझ में आ गई होगी पुन्रवरती की लक्षशे मैं एक बार फिर से दो रहा देती हूँ यदि किसी बालक से या किसी विद्यार्थी से कोई पॉइंट चूट गया हो कोई बिंदू चूट गया हो तो मैं पुन्रवरती हूँ प्रियोजन वाद के नुसार शिक्षा की महता नमबर वन बालक की सक्रियता चाइल्ड एक्टिविटी नमबर टू विद्यार्थियों और शिक्षकों को समान अवसर इम इस्तान देना उसके बाद में जब हम आगे बढ़ते हैं तो इसमें हमारा नेक्स्ट जो नेक्स्ट में हम चर्चा जब करेंगे इसकी तो नेक्स्ट चर्चा के अंतरगत हमारा आता है कि हमने जो महता की बात करी उसमें बालक की सक्रियता हो गई विद्यार्थियों और सिक्षकों के समान अवसर और इस्तान हो गई शिक्षा के प्रिक्रिया समच्टके अंतरित होनी चाहिए नेकिन किस पर सामाजिक आधार शीला पर होनी चाहिए ये कुछ हमारी जो प्रियोजन वाद की के अनुसार सिक्षा है उसके महत्व को हमने यहाँ पे मिस्तिच चर्चा करी है और अब इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और इसमें हम देखते हैं objective of education according to pragmatism objectives of education according to pragmatism प्रियोजन वाद के अनुसार सिक्षा के उद्देश्य क्या है development of personality सबसे पहले जब हम उद्देश्यों की बात करेंगे तो प्रियोजन वाद में कहा गया है कि development of personality व्यक्तित्व का विकास करना यानि सिक्षा कैसी होनी चाहिए सिक्षा का उद्देश्य क्या है कि ऐसी सिक्षा जिस सिक्षा के प्रदान करने से और जिस सिक्षा को ग्रहन करने से व्यक्तित्व का संपून विकास हो सके व्यक्तित्व का विकास होना सके ऐसी सिक्षा होनी चाहिए दूसरा हमारा है overall development of child बालक का सरवांगिन विकास यानि जो दूसरा हमारा प्रियोजन वाद के अनुसार सिक्षा का उद्देश से है वो है बालक का सरवांगिन विकास जो हम शुरू से चर्चा करते आए हैं और वो आप जो philosophy के school से इनके किसी भी thought को उठा लीजिए जिस भी थोड को हम उठाएंगे उसमें सब में यही है कि education यानि सिक्षा का जो उद्देश से है हमारा जो objective है सिक्षा का वो सरवांगिन विकास overall development होना चाहिए next है development of leadership quality नेत्रित्व शम्ता का विकास यानि ऐसा इस प्रकार की शिक्षा होनी चाहिए जिससे बालक में नेत्रित्व करने की शम्ता आजाए development of social capabilities यानि सामाजिक शम्ता का विकास यानि समाज क्योंकि बालक विद्यार्थी मनुस्ते सब सामाजिक प्रानिया हैं समाज में रहते हैं समाज से जुड़ी होए हैं तो हमारी जो सिक्षा है उसका उद्देश से सामाजिक शम्ता का विकास करना भी है opportunity of natural attitude of child बालक की स्वाभाविक अभिवरति का विकास देखे एक चीज़ यहां पे हमें समझ लेनी होगी कि जो बालक होता है विद्यार्थी होता है चात्र जो होता है उसकी कुछ स्वाभाविक अभिवरति होती है यानि जन्म जात प्रवरतियां होती है जो उनको जन्म के स ब्रतियों में के विकास के लिए हैं सीक्षा देखने चाहिए development of work, ethics, and skills, personality नेतिकता, और कोशलात्मक व्यक्तित्व का विकास यानि जब हम आगे बात करते हैं तो नेतिकता, कोशलात्मक विकास, development of work ethics and skills personality यानि हमारी जो personality है हमारा आचार विवार और विवार है इसका विकास हो और नेतिकता का और जो skill है उनका भी विकास हो तभी सिक्षा का कोई ओचित्ते है उद्देश्य है तो प्रियोजन बात के अनुसर सिक्षा के उद्देशों में हमने मुख्य मुख्य बाते करी हैं Development of Personality और Old Development of Child नेत्रत्र शम्ता का विकास सामाजिक शम्ता का विकास बालक की स्वाभाविक अव्रिवरति का विकास और नेतिकता और आध्यत्मिक व्यक्तित्र का विकास ये कुछ जो हमारी कुछ मैन हैडलाइन से जिनके अनुसार सिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करते हैं और इनी चब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विनाम देती हूं धन्यवाद नमस्कार झाल